इस सीरफ का उप्योग जान लेते हैं कहां किस बीमारी किस समस्था में यह सीरफ का उप्योग किया जाता है इस सीरफ में अमब्रॉक्सिल हाइड्रो कलोराइड और लिवोसलब्यूटामाल सलफेड और गौाई फैंसीन होता है जैसे कि खासी आ रहा हो और सीने में बलगम जमा हो और जिससे सांस लेने में कठिनाई हो रही हो तो इन सब को ठीक करने के लिए इस सीरफ का उप्योग किया जाता है इसमें जो लिवोसलब्यूटामाल है वो एक ब्रॉंकोडालेटर है या सांस नली और मास पेसियों को आराम पहुचाता है जिससे सांस लेने में आसानी हो जाती है और जो इसमें अंब्रॉक्सिल हाइड्रो कलोराइड है एक मिउगोलाइट एजेंट है चुकि ये बल्गम को पतला करता है से खासी की समस्या ठीक होता है जो इसमें गौाई फैंसीन होता है या एक एकस्पेक्टो रेंट है या बल्गम को बाहर निकलने का काम करता है या बहुत ही अच्छा सीरफ है बल्गम वाली खासी को ठीक करने के लिए जैसे कि अगर हम अगर हम इस सीरप की डोज की बात करें तो जैसे की-10 Hoffs दिन मेर में 3 बार दे सकते हैं सुबा दूपार साम ज़ादा खासी आता है तो दूपार को भी दिद दे सकते है नहीं तो सुबा साम-10 Hoffs Śiraप का डोज होता है बढ़ो में अगर आपको और ज्यादा प्रेसानी है तो आपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपरक करके दवा लें, कोई भी दवा आप अपनी मर्जी से ना लें